नमस्कार दोस्तों। दोस्तों शीशम के पेड़ के बारे में सभी को जानकारी होगी, क्योंकि ये शीशम भारत में लकड़ी से बना फर्नीचर काफ़ी मजबूत होता है और लोकप्रिय भी होता है। लेकिन दोस्तों फर्नीचर के अलावा शीशम हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों प्रभावशाली जड़ी बूटियों हैं। आयुर्वेदिक के मुताबिक यह शीशम अनेक गुणों की खान है। दोस्तों इस शीशम से मोटापा, विटिलिगो, बुखार, घाव, ulcer, benign prostatic hyperplasia, gonorrhoea आदि के उपचार में इससे बनी औषधियाँ काम में ली जाती हैं। तो दोस्तों बने रहिए हमारे वीडियो में और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, जानकारी बहुत ही यूजफुल होने वाली है। दोस्तों ये जो शीशम है इसमें analgesic, anti inflammatory, amino acid, flavonoid, फेने फे, phenolic compound, digestive, oestrogenic, thermogenic या एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं। दोस्तों ये जो शीशम है इसे अंग्रेजी में इंडियन रोजवुड के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों शीशम के पेड़ की जड़, पत्तियां, छाल, फल के बीज तथा गूदे सभी प्रयोग में लाए जाते हैं। दोस्तों ये शीशम की आप पत्तियां देखिएगा। शीशम दोस्तों दो प्रकार का होता है, एक की पत्तियां लंबी और एक की पत्तियां गोल होती हैं। दोस्तों मधुमेह में राहत दिलाने के लिए शीशम का बहुत ज़्यादा गुणकारी माना गया है। अगर जो मधुमेह है जिस किसी को, तो शीशम में एंटी डायबिटीज के गुण होते हैं जो आपके मधुमेह की बीमारी को दूर करने में मदद करते हैं। इसलिए जिसको भी मधुमेह है वे मधुमेह के रोगी इस शीशम की पत्तियों का स्वरस का जरूर सेवन करें। दोस्तों इससे मधुमेह नियंत्रित रहता है और दोस्तों साथ ही साथ चेस्ट पेन, हार्ट अटैक और नर्व डैमेज जैसी घातक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों ये शीशम अनेक बीमारियों से राहत दिलाता है। दोस्तों शीशम की अगर हम बात करूं तो ये एनीमिया को दूर करता है, यानी कि शरीर में खून की कमी अगर हो जाए तब शीशम का प्रयोग कर सकते हैं। शीशम का प्रयोग कैसे करेंगे, क्योंकि दोस्तों शीशम में शरीर में ऑक्सीजन का प्रवाह कम हो जाता है, इसलिए आपको एनीमिया की कमी महसूस होती है, जिसका कारण थकान या कमजोरी जैसे समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जब शीशम के फल देखिएगा, शीशम के ये इसमें बीज निकलते हैं जो बहुत ही अच्छे लगते हैं। दोस्तों ये त्वचा की जलन को कम कर देता है, क्योंकि दोस्तों सनबर्न या अन्य कारणों की वजह से कभी-कभी हमारी त्वचा पर जलन महसूस होने लगती है, जो कि काफ़ी परेशान करने वाली होती है। ऐसी स्थिति में अगर आप शीशम की पत्तियों को तोड़ करके या फिर इसकी छाल का काढ़ा बना करके सेवन करते हैं तो छाल की काढ़ा अनेक प्रकार की बीमारियों को दूर करता है। दोस्तों ये जलन में आप शीशम की पत्तियों को पीस करके और रस हाथों पर लगाएं तो जलन शांत हो जाती है। दोस्तों बुखार में भी ये राहत देता है। बुखार में जिस व्यक्ति को बुखार हो तो ये आप शीशम की पत्तियों का स्वरस सेवन करें, क्योंकि ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती हैं और बुखार जैसी बीमारियों को कम करती हैं। दोस्तों, गोनोरिया में भी ये लाभकारी है। गोनोरिया में जहाँ पर पेट के निचले हिस्से में दर्द का सामना कर पड़ सकता है, ऐसे में आप शीशम की पत्तियों का इस्तेमाल करें। शीशम की पत्तियाँ ये जो आप देख रहे हैं ये बहुत अच्छी होती हैं, ताज़ी अवस्था में ले लें, मिल जाती हैं, आराम से मिल जाती हैं शीशम की पत्तियाँ। इनको आप लेकर के पीस करके आप इसका स्वरस सेवन करें। दोस्तों, अगर आप स्वरस सेवन करें और साथ ही साथ जिनको लिकोरिया है, जिनको धातु रोग की शिकायत है, वे शीशम की पत्तियों का सेवन करें या फिर छाल का काढ़ा भी बना करके प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप चाहें, जैसा प्रयोग करना चाहें वैसे आप प्रयोग करें। दोस्तों, शीशम कई चोट या घाव ऐसे हो जाते हैं जो क्रीम या जेली आज से जल्दी नहीं भरती, उनके आसपास सूजन व खुजली जैसी समस्या होने लगती है। ऐसे घावों व चोटों को साफ करने के लिए आप शीशम की पत्तियों को छाल के पानी का इस्तेमाल करने से घाव जल्दी भर जाते हैं और जल्दी ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, ये जो शीशम है, शीशम अनेक बीमारियों की दूर करने का एक रामबाण ट्रीटमेंट है। अनेक बीमारियों को दूर करने के लिए लाभ में लाया जाता है। दोस्तों, शीशम मोटापा को कम करता है, इसलिए शीशम के पत्ते और अश्वगंध के पत्ते दोनों को लेकर के सुबह सुबह खाली पेट सेवन करते हैं और थोड़ा मॉर्निंग वर्क करते हैं तो ये आपके मोटापा की चर्बी को बिखेर देता है। दोस्तों, शीशम में जो है अच्छा गुण पाया जाता है अल्सर को दूर करने के लिए। अल्सर में मुलैठी, दूधी और शीशम इन तीनों को ले लें। मुलैठी और दूधी और शीशम को आप ताज़ी ले लें और मुलैठी का चूर्ण डाल करके अगर आप पीस करके और दो से तीन चम्मच अगर सेवन करते हैं तो पेट में ऐंठन और बार बार पेचिश जैसी शिकायत होना और दस्त लगना, इस समस्या को ये दूर कर देता है और ये अल्सर के घावों को भरने में मदद करता है। दोस्तों, शीशम बहुत ज़्यादा लाभकारी है। आप इसकी पत्तियों को देखिए और इसकी पत्तियां ही नहीं, इसकी छाल, शीशम की जड़, शीशम के सभी अंग, फूल, फल सभी काम में लाए जाते हैं। शीशम ये आपकी सभी बीमारी को दूर करता है। एनीमिया, खून की कमी, ये ब्लड को बढ़ाता है। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।